तो Ratio and proportion का आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है कि यदि ए और बी का अनुपात चार अनुपात पाँच है, यानी फोर इज टू फाइव है, फोर Ratio फाइव है, और उनके वर्गों का अंतर एटी वन है, यानी इक्यासी है, तो ए का मान कितना होगा? तो यहाँ पे क्या पूछा गया है, ए का मान पूछा गया हमारा, ठीक है। तो मान लेते हैं कि अगर ए और बी का अनुपात दिया हुआ है, तो मान लेते हैं ए फोर एक्स हो गया और बी हमारा क्या हुआ, फाइव एक्स, ठीक है, मान लेते हैं, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, तो ए का इस मान दिया हुआ फोर एक्स, तो फोर एक्स का स्क्वायर और फाइव एक्स का स्क्वायर करेंगे, ठीक है। तो फाइव एक्स का स्क्वायर कितना हो गया, twenty five x square minus four है, फोर फोर जो सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, ठीक है, इक्वल टू हमारा वर्गों का अंतर कितना दिया हुआ, एटी वन दिया हुआ है, ठीक है। तो इनके वर्गों का अंतर दिया हुआ है, तो अब हम लोग क्या करेंगे, इसको पच्चीस से सोलह को माइनस करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, nine x square equal to eighty one. तो नाइन से एटी वन को डिवाइड कर देंगे तो नाइन आएगा, ठीक है। तो इसका स्क्वायर में क्या हो जाएगा, नाइन को हम लोग रूट अंडर कर देंगे, ठीक है। तो रूट अंडर कर दिए, अब क्या होगा, नाइन का मान हमारा क्या हो जाएगा, एक्स इक्वल टू हमारा मान कितना हो जाएगा, थ्री, रूट के बाहर निकाल दिया, ठीक है, थ्री आ गया। तो ए का हम लोग का मान कितना दिया हुआ, फोर दिया हुआ है। तो फोर को अगर इंटू थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं, तो फोर को इंटू मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आ जाएगा, ट्वेल्व। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा क्या, ट्वेल्व। तो ए का मान हमारा क्या निकला, ए का मान हमारा ट्वेल्व निकला। तो इस तरह से हम लोग आसानी से चुटकियों में Ratio and proportion के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अब चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। दूसरा क्वेश्चन क्या है, दूसरा क्वेश्चन है Ratio and proportion से ही, इफ ए बी और C, A is to B is to C है ना, रेशियो दो Ratio थ्री Ratio थ्री दिया हुआ है, ठीक है। तो ए बी और सी का मान दिया हुआ है, तो ए और बी और सी का मान दिया हुआ जैसे, तो ए बाई बी अनुपात बी बाई सी अनुपात C by A equal to क्या होगा, तो इसका मान क्या होगा। तो हमें ये देख सकते हैं चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से कौन सा आंसर होगा। तो जैसे कि देख सकते हैं कि ए का मान क्या हुआ, टू दिया हुआ है, तो टू बाई थ्री अनुपात, उसके बाद बी का मान क्या दिया हुआ है, थ्री अनुपात सी का मान फोर दिया हुआ है, ठीक है। अनुपात हो गया आपका सी का मान दिया हुआ है फोर और ए का मान दिया हुआ है टू। तो ये हो गया हमारा पहला स्टेप। सेकंड स्टेप क्या होगा, तो जैसे दो और फोर कट रहा है आपस में तो टू कर देंगे, काट देंगे, ठीक है। उसके बाद two by three ratio three by four ratio two by one, ठीक है, वन मान लेंगे। अब हम लोग क्या करेंगे सेकेंड स्टेज में हम लोग, ठीक है, तो हमें क्या करना है, टू और फोर को मल्टीप्लाई कर देंगे। टू और फोर को मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा, हमारा एट, ठीक है। उसके बाद थ्री और थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा? नाइन, और टू को फोर को और थ्री को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, यानी two into four into three, तो क्या आ जाएगा हमारा चौबीस, ठीक है। चार दूनी आठ, आठ तिया चौबीस, तो हमारा सही आंसर क्या आ जाएगा? Eight ratio nine ratio twenty four, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर हो गया, ठीक है। अब बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा दूसरा क्वेश्चन है सेम उसी तरह से जैसे मैंने बताया था सेकंड क्वेश्चन में। तो तीसरा क्वेश्चन क्या है कि A is to A ratio B का मान फाइव रेशियो सी दिया हुआ, ठीक है, और तो और बी और सी का मान भी दिया हुआ है तीन अनुपात एक, तो ए बी सी का मान हमारा क्या होगा, तो इसको हम लोग को फाइंड आउट करना है। तो कैसे करेंगे, तो ए बी और सी, ए और बी का मान क्या दिया हुआ है? फाइव और सिक्स दिया हुआ है, ठीक है, और बी और सी का मान क्या दिया हुआ है? थ्री और वन दिया हुआ है, ठीक है। अब हम लोग एकदम स्मार्ट तरीके से बनाएंगे, तो हम लोगों ने लिख दिया जिसका जितना मान दिया हुआ है। अब हम लोग क्या करेंगे, सिक्स और थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, तो हमारा क्या आ जाएगा, एटीन आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, फाइव और थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे आपस में, तो क्या आ जाएगा, फिफ्टीन आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, सिक्स और वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, ठीक है। ये हमारा निकला, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जैसे ये दिया हुआ है, तो उसके बाद हम लोग देखेंगे कि ये तीनों संख्याएं आपस में कौन सी ऐसी संख्या है जिससे पूरा पूरी डिवाइड जाता है, ठीक है। तो ये देखिए क्या दो से कटेगा, नहीं, दो से तो पंद्रह नहीं कटेगा, अठारह और सिक्स कट जाएगा, बट पंद्रह नहीं कटेगा। तो तीन से काटेंगे तो थ्री से फिफ्टीन चल जाएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, ठीक है। उसके बाद थ्री से एट्टीन भी चल जाएगा, थ्री सिक्स से एटीन और थ्री से सिक्स भी कट जाएगा। तो हमारा क्या बचेगा लास्ट में, ए और बी और सी का मान फाइव अनुपात सिक्स अनुपात दो, यानी सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर। हम लोगों ने इसका फाइंड आउट कर दिया। तो इस तरह से हम लोग Ratio and proportion के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और मेरे वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के टॉपिक के साथ। Thank you.